वेल्कम बैक गाइस और यूटूब चैनल जूडो की वाइन इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रीप्स अनकन्वेंशनल की कि उस सुचिशन में शिदो बनता या नहीं बनता है तो यह शिदो का 9-11 जो पार्ट आएंगे वह शिदो के सुचिशेशन को हम क्लियर करेंगे उन स्क्राइब दे चैनल एंड वीडियो को लाइक और शेर करना ना बूलें नाओ कम तो दो टॉपिक हम अपने टॉपिक पे चलते हैं वीडियो नॉमबर वन दोनौ ही प्लेयर की तरफ से प्रोक्रेस हो रहा है सोलुوशन डूना जा रहा है अटैकिंग का है अरक अ कि सबनेगटिव तो नहीं है अपी तक कोई की मतला है रैफ्रीम नेवर सलूशन डून रहे हैं दोनीपले सलूशन गरिप लेके खड़े नहीं है उनका तो कुछ घूंड रहे तो टेग देना चाहिए था तो इस सुचाइसन में माते किया तरह द्यूसर्ट हाज में अगें जो कोई रहे से नहीं नहीं बनेगा यहाँ पर किलिए इस वीडियो में तो प्रोग्रेस जो हो रहा है वो positively हो रहा है कोई negative नहीं मिल रहा दोनों ही प्लियर की तरफ से हल दूनने की कोशिश कर रहे हैं हल डूनदा जा रहा है दोनों ही ट्राइ कर रहे हैं तो मते एन हज में कोई शीदो नहीं now come to the next video video number two का फिलमब और क्रेशन चला है बट माते हैं आज में नाशीदो कोई शीदो नहीं है यहां पर क्लिर नाशीदो माते हैं हज में okay now come to the video number three one side grip blue blue action and attack यह बेटर लेकर रहा है तो नहीं वोडिफेन्सिफ सहे तो चिद ही मिलेगा नहीं के है बैक्टर क्रीप लेने के ट्राइ कर रहा है और बैक्टर एक्षिन की मुमेंट के लिए जा रहा है तो इस नॉट नॉट इनॉफ और सिदो क्लियर है नॉशिदो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो वीडियो नॉबर फॉर पे है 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 यहां पर दो मिसिंग है टैक्निक जो मिसिंग जो दिख रही है वह स्युमी गाईशी दिख रही है जो कफी कफी लंबा टाइम लिया रियल प्रोग्रेशन है अब चीक ट्राइक है जिदो फॉर ब्लू कि क्लियर वीडियो नॉबर फॉर में शिदो है ब्लू का का फी लंबा टाइम लिया वन सट गी प्रही ओची कोची ट्राइक वर जो मिसिंग लगा जो होना पॉसिबल जादा था सुमी गैशी को हमने मिस्स किया इसमें मुमेंट में तो मिसिंग सुमी गैशी रही तो शिदो फॉर ब्लू को नो कम टूदर नेक्स वीडियो वडियो नुबर फाइफ विदो प्रहणी लुबर विदो फॉर पॉर प्रहणी विदों यह थे वाइट टेक बैल्ट गृप कंटेन्यू इस पर कोई अटेक नहीं तो प्रेशन नहीं हो रहा है वाज़ इत्त काफी लंबर टाइम चला गया मात्य करनी है और मैल्ट गृप मिन्स आपको अटेकिंग मॉमेंट बनानी है इमिटेट अटेक करना है तो शीदो फोर वाइट बैल्ट गृप का तेकिंग दा बैल्ट गृप क्लिर रहा है वाइट का शीदो है इसमें काफी लंबे टाइम काफी लॉंग टाइम चला गया बैल्ट गृप के साथ कोई अटेक नहीं किया कोई प्रोग्रेशन नहीं रहा र नूम्बर 6 कि वाइट टेकिंग दफ पिश्टल ग्रीप इन आराउंड नाइन तू नाइन तू 10 सेकेंड जो पिश्टल ग्रीप काफी स्टोंग है जो इंटर्प्रेटेट करती है ब्लोड सर्कुलेशन को आम आमस के अंदर हातों में तो काफी लंबा टाइम लिया पिश्ट वाइट नहीं तो आराउंड नाइन तू 10 सेकेंड के हैं पिश्टल ग्रीप के साथ जो डिस्टब करता है जो इंटर्प्रेट करता है ब्लोड सर्कुलेशन को तो क्लियर रहा शिदो फोर वाइट किसका पिश्टल ग्रीप का क्लियर फिट से देखने एक और का कफी लंबा टाइम लिया वाइट ने कंटिनू पिश्टल ग्रीप पकड़के रखी माते किया अंशिट आपको बता है न अपिश्टल ग्रीप का क्या रीजन है मिन्स काफी लंबा टाम तक क्यों नहीं रखना चाहिए क्यों उसको आवाइट करते हैं विकॉस ब्लेट सर्कुलेशन को अफिए इंटर्परेट टिस्टप करता है वो तो इसलिए उसको हम अवाइट करता है तो नौ क्लियर इस वाइट शीदो नौ सीदा नेक्स्ट वीडियो वीडियो नूमबर सेवन दोनों ही प्लियर ओभी तो रही गाईशी के लिए चाहरे थे तो टाइम देना चाहिए था इस मोमेंट में मोमेंट चल रहा है सर्चिंग चल रही है तेक टेक यो टाइम टेना था गिप टाइम अन बट काफी अली सरी माते हुआ है काफी जल्दी माते कर रहा रहरा राफ हिन तो इसमें क्या था कि उसको टाइम स्क्वा हुआ म Switch की मोमेंट मेन वें यह बन ही तर नहीं है जो उबूँ को यदि प्लियरह गायो घान चाह वीडियो नुम्बर एट अज़ेस्ट करता हुआ है वाइट प्लियर तो पीछे की गृप जो माते किया काफी जल्दी माते हुआ है गृप चुड़ाया अज़ेस्ट करते हुआ गृप वाइट प्लियर अपर गृप ली जो अभी यह पीवी प्रॉपर नहीं आए तो कफी जल्दी माते हुआ है इस सचेशन में वाइट टेक पिश्टल गृप एन बट अरेंज दाट पिश्टल कर रहा है और टेक गृप टेक बैटर गरिप के लिए जा रहा है वाइट प्लियर तो नो शीदो शीदो नहीं बनता वाइट का नहीं ब्लू का तो माते हैं हज में यह eight example थे grips unconventional के I hope कि आपको concept clear हुआ होगा तो मिलते हैं फिर next part में video number 12 में I hope काफी concept clear हुआ होगा आपको और अपना किसी चीज को लेकर doubt है किसी decision को लेकर तो आप comment box में बता सकते हैं और वीडियो को like share करना ना बूले फिर मिलते हैं next video में thank you for watching